स्टूडेंट्स, पिछले कुछ महीनों में आपने इस तरीके की जो इमेज है, इस तरीके की जो फ़ोटो हैं वो न्यूज़पेपर के अंदर में या अपने आसपास आपने ज़रूर से इनको देखा होगा कि काऊ के इस तरीके से जो डिजीज़ है वो हो रही हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस डिजीज़ की तो इसको lumpy skin disease बोलते हैं, जिसका इंडिया के अंदर में आउटब्रेक हुआ था। ये आउटब्रेक हमारे कुछ स्टेट्स से स्टार्ट हुआ और ऑल ओवर इंडिया के बहुत सारे स्टेट्स के अंदर में ये स्प्रेड हुआ। इसके थ्रू यहाँ पे पिछले तीन महीनों में जुलाई, अगस्त एंड सितंबर में 2022 के जुलाई, अगस्त और सितंबर में 97,000 के आसपास, नाइन, नाइन्टी सेवन थाउजेंड के आसपास जो गाय हैं, जो काऊ हैं, उनकी यहाँ पे डेथ हुई है इस डिजीज़ के आउटब्रेक की वजह से। स्टूडेंट्स, इंडिया के अंदर सबसे पहले इस डिजीज़ के बारे में जो केसेस सामने आए थे वो 2019 के अंदर में आए थे, जो हमारा ईस्टर्न स्टेट्स हैं, उड़ीसा और जो बंगाल के रीजन हैं, वहाँ से इस तरीके के जो केसेज हैं वो सामने आने लगे। बट उस तरी उस समय में इसका आउटब्रेक नहीं हुआ था। अभी प्रेजेंट समय में 2022 के समय में इस तरीके से lumpy skin disease का आउटब्रेक हुआ है स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले हम बात करें कि क्या है ये lumpy skin disease. तो स्टूडेंट्स, lumpy skin disease एक वेक्टर बोर्न पॉक्स डिजीज़ है। जो पॉक्स मीन्स द आपने सुना होगा कि स्मॉल पॉक्स जो होती हैं, जो बच्चों के अंदर आपको देखने को मिलती है बचपन के समय में, तो वो स्मॉल पॉक्स की तरह ये एक पॉक्स डिजीज़ है जो जिसके होने के बिहाइंड में जो यहाँ पे वायरस काम करता है, इसको बोला जाता है कैप्री पॉक्स वायरस है। कैप्री पॉक्स वायरस यहाँ पे वर्क करता है, जिसकी वजह से ये जो lumpy skin disease है ये आपको देखने को मिलती है। स्टूडेंट्स, वर्ल्ड वाइड में इस वायरस के थ्रू आपको यहाँ पे लाइव स्टॉक जो सेक्टर है, जो ये हमारे पशुपालन से रिलेटेड है, इनके अंदर हमको सबसे ज़्यादा ये जो lumpy skin disease है वो देखने को मिलती है। जेनेटिकली ये जो वायरस है ये रिलेटेड है गोट पॉक्स से या सिप पॉक्स जो होती हैं, जो हमको भेड़ और बकरियां हैं इनके अंदर में जो पॉक्स है वो देखने को मिलती है, उसी वायरस की फैमिली से बिलोंग करता है। Lumpy skin disease के अंदर में जो इन्फेक्ट होता है, जो इन्फेक्टेड यहाँ पे कैटल होती हैं या वाटर बफेलो हैं, वो मेनली इस वेक्टर के थ्रू यहाँ पे कांटेक्ट में आती हैं और वो इस जो lumpy skin disease है उससे यहाँ पे इन्फेक्टेड हो जाती हैं। ब्लड फीडिंग इंसेक्ट भी हैं, वो यहाँ पे, वो भी यहाँ पे वर्क करते हैं इस स्किन को यहाँ स्प्रेड करने में। इसके अलावा स्टूडेंट्स, हमको यहाँ देखने को मिलेगा कि इसकी जब ये डिजीज़ यहाँ किसी भी कैटल के अंदर में, किसी भी एनिमल के अंदर में आपको होते हुए दिखाई देगी, तो यहाँ पे जो सर्कुलर फॉर्म में, सर्कुलर फॉर्म में बड़े-बड़े नोड्स हैं, बड़ी-बड़ी जो गांठें हैं वो हो जाती हैं किसी भी जानवर के अंदर में। अब ये इनसाइड भी हो सकती हैं, आउटसाइड भी हो सकती हैं, तो उनकी स्किन के ऊपर इतने बड़े-बड़े जो लम्प्स हैं वो हमको देखने को मिलते हैं। इसकी वजह से इसको lumpy skin disease बोला जाता है। जो इन्फेक्टेड यहाँ पे जो एनिमल होता है, इमीडिएटली उसका जो वेट है वो यहाँ पे आपको लूज होते हुए दिखाई देगा, जो वेट है वो आपको कम होते हुए दिखाई देगा। इसके साथ साथ उस जो जानवर है उसको फीवर है, जो फीवर है वो आपको काफ़ी ज़्यादा दिखाई देगा। इसके अलावा जो माउथ है यहाँ पे आपको इसी डिजीज़ का जो है जो चेंज है, जो हम बोलें कि जो इफ़ेक्ट है वो आपको दिखाई देगा। और जो मिल्क है, जो दूध उनसे जानवरों से जो निकाला जाता है उसका जो यील्ड है वो यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा। जैसे आप सपोज कीजिएगा अगर किसी किसी भी यहाँ पे जो कैटल है कि उसके द्वारा अगर कोई मिल्क है वो अगर फाइव लीटर के आसपास दिया जाता है तो वो रिड्यूस होते हुए थे वन लीटर के आसपास रिड्यूस हो जाएगा यहाँ पे जो मिल्क है। जो स्टूडेंट्स lumpy skin disease में हमने देखा कि फीवर होता है, हाई फीवर 41 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, लम्प्स हैं जो स्वेलन, जो भारी भारी जो लम्प्स हैं वो दिखाई देती हैं स्किन के ऊपर में। फोर से फिफ्टी फोर्टीन डेज तक का यहाँ पे टाइम पीरियड होता है, इंक्यूबेशन पीरियड होता है यहाँ पे जो lumpy skin disease से जो इन्फेक्टेड जो कैटल्स हैं वहाँ पे। एनिमल्स के अंदर में ये जो lumpy skin disease है ये यहाँ पे लार्जर जो डायमीटर है इनका उसमें दिखाई देती हैं, फाइव सेंटीमीटर तक इनका डायमीटर होता है जो लम्प्स होती हैं उनका। तो ये इस तरीके से हमको दिखाई देता है स्टूडेंट्स lumpy skin disease के बारे में। इसके अलावा अगर हम बात करें जो lumpy skin disease है इसका जो आउटब्रेक हुआ है, ये आउटब्रेक अफ्रीकन कंट्रीज से एंडेमिक के रूप में वहाँ पे डिक्लेयर किया गया, वहाँ पे एंडेमिक है सिंस 2012 से ये स्प्रेड हो रहा है। उसके बाद में मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ के अंदर में आया, south east south east Europe के अंदर गया, वेस्ट एंड सेंट्रल एशिया के अंदर में ये इस केसे ऐसे जो केसेज हैं वो रिपोर्ट किए गए अक्सर समय पे। इंडिया के अंदर अगर हम बात करें पहली बार जो lumpy skin disease के जो केस हैं वो रिकॉर्ड किए गए थे वो 2019 के समय में रिकॉर्ड किए गए थे स्टूडेंट्स। कोविड नाइन्टीन के आउटब्रेक से भी पहले 2019 में उड़ीसा के अंदर में, और उड़ीसा और बंगाल जो हमारे ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ पे इस तरीके के केसेज जो lumpy skin disease के 2019 में आना शुरू हुए थे। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है स्टूडेंट्स कि lumpy skin disease zoonotic disease नहीं है, मीन्स द ये जो डिजीज़ है एनिमल से ह्यूमन की तरफ ये नहीं स्प्रेड होती है, ह्यूमन्स इससे इन्फेक्ट नहीं होते हैं। ये इसका सबसे बेस्ट बेनिफिट है। आप देखिए कि कोविड नाइन्टीन को भी स्टार्ट में कहा गया था कि वो जोनोटिक डिजीज़ नहीं है, एनिमल से ह्यूमन्स या ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं होगा उसका, इस तरीके से बताया गया था उस डिजीज़ के बारे में। पर बाद में वो उसके जो इफ़ेक्ट हैं वो आपको देखने को मिले डिफरेंट लेवल में। तो यहाँ पे जो lumpy skin disease है नॉट जोनोटिक है, जानवरों से इंसान को यहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टूडेंट्स lumpy skin disease से रिलेटेड एक वैक्सीन है, उसको इंडियन कुछ इंस्टीट्यूशन है आई है। एंड इसके अलावा जो बरेली में इज्जत नगर है वहाँ पे एक इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उनके द्वारा जो वैक्सीन है lumpy skin disease से, जिसको लंपी प्रो वैक आईएनडी बोलते हैं, vac IND means the vaccine developed in India, तो वैक आईएनडी हो गया। प्रो मीन्स उसका बचाव के लिए lumpy pro, lumpy pro vac IND जो वैक्सीन है इसको डेवलप किया है आईसीआर जो हरियाणा के अंदर में इसका एक सेंटर लोकेटेड है, जो आईसीआर का सेंटर जो हरियाणा में है हिसार के अंदर में, और इसके अलावा इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है इज्जत नगर बरेली के अंदर में। तो इन दोनों इंस्टीट्यूट के द्वारा मिलके लंपी प्रो वैक आईएनडी जो वैक्सीन है उसको यहाँ पे डेवलप किया गया है। ये होमोलोगस वैक्सीन है, live attenuated vaccine specially target to protect cattle against the lumpy skin disease से ये जो कैटल्स को ये प्रोटेक्ट करेगी इस यहाँ पे वैक्सीन के द्वारा डिजीज़ से यहाँ पे कैटल्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये यहाँ पे lumpy skin disease के बारे में था कि क्या-क्या lumpy skin disease है, वायरस से ये फैलती है। आपको एग्जाम के अंदर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्या ये बैक्टीरिया से स्प्रेड होती है, वायरस से स्प्रेड होती है, इस तरीके से। इसके अलावा ये पूछा जा सकता है कि पहले कहाँ पे आउटब्रेक हुआ, क्या इंडिया में पहली बार आउटब्रेक हुआ है, इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो student this is all about the lumpy skin disease. ऐसे शॉर्ट वीडियोज़ के थ्रू हम आपसे रेगुलर वे में मिलते रहेंगे। तो thank you students, thank you very much.